Hello student, how are you? उम्मीद करता हूँ कि आप सब बेहतर होंगे, अच्छे से होंगे। स्टूडेंट, इसके पहले हम लोगों ने particular integral की फोर्थ टाइप को देखा था। आज इसके फिफ्थ टाइप को देखेंगे, जिसमें q equal to exponential a x into v दिया है और जहाँ पे v जो है ये फंक्शन ऑफ x है। ध्यान ये देना है कि अगर इसके हम फार्मूले को लिखना चाहें तो लिख सकते हैं one upon f of d, ये कोई फंक्शन है डेरिवेटिव का, इनटू के साथ में हम लिख सकते हैं q इक्वल टू के साथ में इस बात को लिखेंगे one upon function of derivative into q के स्थान पर क्या रखेंगे, exponential a x into v। इसको मेंटेन करने के लिए लिखा जा सकता है वन अपान, ध्यान देना यहाँ, यहाँ पे बात ध्यान देना है कि exponential a x को न्यूमरेटर में इनटू के साथ वन अपान और d के स्थान पर क्या हो जाएगा ये function f of d plus a, it can be replace as the on the behalf of exponential a x, तो f of d plus a into के साथ में v। तो हमारा अगर जनरल फार्मूला हम देखेंगे तो क्या लिख सकते हैं, one upon f of d into के साथ ए एक्स इंटू we दिया है, इक्वल टू लिखा जाएगा exponential a x into के साथ one upon f of d plus a into v. ये हमारा नेक्स्ट particular integral है जिसके बिहाफ पर हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को करेंगे। थोड़ी सी बात समझ लेते हैं कि इसके पहले हम यहाँ पे दो तीन बातें कर रहे हैं। एक तो d को कैसे रिप्लेस कर रहे हैं d प्लस ए के रूप में, क्योंकि इसके पहले वाला केस हमारा क्या था कि exponential a x होता था तो d के स्थान पर a का वैल्यू रखते थे। यहाँ पे क्या करेंगे, d के स्थान पर d प्लस ए रिप्लेस करेंगे। अंडरस्टैंड? तो क्या करते हैं, इस पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को करते हैं। तो यहाँ पे स्पेस नहीं है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आगे इस पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को करते हैं। ये मेन इंपॉर्टेंट फार्मूला है, राइट। चलो इस पे कुछ क्वेश्चंस को हम अटेम्प्ट करते हैं। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है कि d प्लस वन का whole cube, right, y equal to के साथ x square exponential minus x। अब इसको क्या करेंगे, पहला, पहली बात तो ये है कि हम इसके दो पार्ट में तोड़ते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल कॉमन बात है कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन को निकालते हैं, दूसरी बात है particular integral को निकालते हैं। तो क्या करेंगे, इसका ऑक्सिलरी इक्वेशन लेते हैं। तो ऑक्सिलरी इक्वेशन अब हम डायरेक्टली करते हैं इसको, तो इसको लिखा जा सकता है m प्लस वन का whole cube equal to zero, अर्थात इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा m equal to minus one minus one minus one.
तीन वैल्यूज आएँगे, लेकिन ध्यान रहे ये तीनों के तीनों वैल्यूज कैसे हैं, डिस्टिंक्ट हैं। तो डिस्टिंक्ट के लिए हमने जो फार्मूला बताया था कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन का, वो आ जाएगा सी वन प्लस टाइम के साथ सी टू एक्स प्लस टाइम के साथ सी थ्री एक्स स्क्वायर, ये आ जाएगा। और इसके बाद में हम इसके ब्रैकेट को बंद कर देते हैं, लेकिन ध्यान रहे क्योंकि exponential to the power minus m x होता है तो इसमें exponential और इसका फैक्टर क्या है, माइनस है, तो माइनस एक्स आ जाएगा। ये आया कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन। ये तो कॉमन सी बात है। पर्टिकुलर पर ध्यान देंगे, जो हमारा मेन काम है, पर्टिकुलर ही मेन है, तो इसको लिखते हैं वन अपान एफ डी, इसका मतलब डी प्लस वन हो जाएगा, और whole cube into x square exponential minus x, ये क्या है, क्यू है, फार्मूले के रूप से देखें तो देखो भाई इसको क्या लिख सकते हैं, exponential माइनस एक्स को बाहर कर लेते हैं और ये आ जाएगा वन अपान, ध्यान देना डी के स्थान पर क्या रिप्लेस करेंगे, यहाँ पे माइनस वन है तो डी माइनस वन आ जाएगा, तो d minus one plus time के साथ वन होल क्यूब और इनटू के साथ में ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर। अभी इसको सॉल्व करते हैं तो ध्यान देना ये केस हमारे पास आ जाएगा यहां से exponential माइनस एक्स, ठीक है, into one upon d minus one से वन कट जाएगा तो आ जाएगा डी क्यूब, राइट, इंटू के साथ में एक्स स्क्वायर। इसको, इस पूरे पैकेट को अब हम नेक्स्ट स्टेप में सॉल्व करते हैं तो यहां से देखते हैं, इसको लिख सकते हैं, थोड़ा बहुत आराम से बता रहे हैं ताकि समझ पाओ। Exponential minus x one upon d square integration के साथ में ये वैल्यू आ जाएगा x square d x, right. अब क्यों इंटीग्रेशन है, ध्यान दो, क्योंकि वन अपान डी हमने क्या बताया था शुरुआत में, वन अपान डी इंटीग्रेशन होता है और सिर्फ डी होता तो डिफरेंशिएशन होता। इसको सॉल्व कर लेते हैं, one upon three exponential minus x और इसके बाद में फिर से हम इसको क्या करते हैं, इंटीग्रेट कर देते हैं, तो ये वैल्यू कितना आ जाएगा, यहां से देखो one upon d square one upon three हो जाएगा और ये वैल्यू किस, कितना हो जाएगा, यक्स स्क्वायर भी लिख सकते हो क्योंकि यक्स स्क्वायर है, ये यहां से लिख देते हैं हम, तो exponential माइनस एक्स हो जाएगा और ये वन अपान डी स्क्वायर और ये हो जाएगा यक्स स्क्वायर, यहां से लिखते हो इसको x square upon three directly कर दो, तो total value x square upon three exponential minus x one upon d square, या वन अपान डी स्क्वायर को ये जो पैकेट है हम थोड़ा सा पहले लिख दिए हैं, इसको यहाँ पे लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, या आगे हम लिख ही देते हैं, इसको लिख सकते हो exponential minus x one upon d square x square upon three. Clear. अब इसको क्या करेंगे, एक बार हम इसको और इंटीग्रेट करते हैं तो आ जाएगा one upon three exponential minus x one upon d इसका हम क्या करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं तो वन अपान डी तो है ही, तो इसको लिखेंगे यक्स क्यूब और डी एक्स। फिर से इसको इंटीग्रेट करते हैं तो आ जाएगा ये, इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो one upon two exponential minus x आ जाएगा इनटू के साथ में one upon d x to the power four upon के साथ फोर। सॉल्व करते हुए चल रहे हैं, ये ध्यान देना, इस वैल्यू को हम सॉल्व करते हुए चल रहे हैं। अभी इसको एक बार और इंटीग्रेट करते हैं तो आ जाएगा one upon twelve, one upon twelve और exponential minus x, x to the power five upon के साथ फाइव, ठीक है ना। अब देखो ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी आ जाएगा, तो इसको हम डायरेक्ट लिख सकते हैं यहाँ से इक्वल टू के साथ में exponential माइनस एक्स और अपान के साथ लिख दो या वन अपान सिक्सटी लिख दो, बात बराबर है। यहाँ पे थोड़ा सा दिखाई नहीं दे रहा तो इस पे लिखते हैं sixty exponential minus x अपान के साथ सिक्सटी इंटू के साथ में x to the power five. ये आया particular integral. यहाँ तक क्लियर है या नहीं क्लियर है? देखो ध्यान से, यहीं से फिर से एक बार समझ लो, x square upon three exponential minus x है, वन अपान डी स्क्वायर, इसका मतलब हमने लिखा है exponential माइनस एक्स कोई मतलब है, है ही नहीं, वन अपान डी स्क्वायर मतलब इसका इंटीग्रेशन कर रहे हैं हम, तो इंटीग्रेशन हमने किया इसका एक्स स्क्वायर अपान थ्री, तो वन अपान थ्री कांस्टेंट हो जाएगा। फिर इसका एक बार इंटीग्रेट कर रहे हैं तो integrate x cube upon three आ जाएगा, तो ये बात एक्स क्यूब आ जाएगा और अपान के साथ में वैल्यू थ्री आ जाएगा, ठीक ना। तो थ्री कांस्टेंट है तो हमने इसको बाहर कर लिया, तो यहाँ से इस वैल्यू को सॉल्व करते हैं तो हमारे पास particular integral ये आ जाता है। अब pause the video, note it down, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं, राइट। चलो यहाँ से देखते हैं फिर से। अब y equal to general solution क्या होता है, एक तो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन हो गया आएगा, दूसरा particular integral हो जाएगा। तो कॉम्प्लीमेंट्री तो पता ही है, c one plus c two x plus c three x square और ब्रैकेट के बाहर exponential minus x plus one upon sixty और x to the power five exponential minus x, ये पी आई आ जाएगा particular integral और यही आ जाएगा आंसर। कुछ बातें अगर नोट करना चाहो तो समझ सकते हो, हमने शुरुआत में बताया था कि वन अपान डी इसका क्या मतलब होता है, इंटीग्रेशन होता है, इसका इंटीग्रेशन मतलब होता है। तो वही काम कर रहे हैं जो इंटीग्रेशन के रूप में हमारे पास है, ठीक ना। यहां से देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर सेकंड। इसमें थोड़ा सा जो वैल्यू है d square minus two d plus one है, y है इक्वल टू के साथ एक्स स्क्वायर exponential x, ये क्यू है पूरा, ठीक ना। तो अब क्या करेंगे, इसका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन फाइंड आउट कर लेते हैं, थोड़ा डायरेक्टली लिखेंगे कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन। तो अगर हम इसको लिखना चाहें तो auxiliary equation m square minus two m plus one equal to zero बनेगा, अर्थात ये बन जाएगा, किसका फार्मूला बनेगा बोलो, यम माइनस टाइम के साथ वन का होल स्क्वायर है ना, इक्वल टू के साथ जीरो, अर्थात यम इक्वल टू जो रूट्स आएंगे वो वन वन आएंगे, सिमिलर आएंगे। तो सिमिलर के लिए जो रूट्स फार्मूला है कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन वो बनेगा C one plus c two x और exponential माइनस एक्स। ये तो आ गया कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन जो कि हम जानते हैं। पर्टिकुलर वाला केस थोड़ा सा समझने योग्य बात है, तो इसमें लिखते हैं one upon d square minus two d plus one और ये आ जाएगा, ये, ये केस किस, कैसे लिख सकते हैं, देखो ध्यान से, ये एफ ऑफ डी का केस है तो यहाँ पे लिखेंगे इस बात को exponential, ध्यान देना exponential, ये क्वेश्चन है exponential माइनस एक्स के रूप में हो जाएगा। Okay, right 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 right, x, x square exponential x है तो एक्स स्क्वायर exponential x ही है, तो डी स्क्वायर माइनस डी और exponential x है इनटू के साथ में ये एक्स स्क्वायर है। क्वेश्चन में थोड़ा सा वैल्यू को देखते हैं, ये क्यू का मान है। अब इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको लिखने का तरीका exponential x को हम कर लेते हैं बाहर और इसको लिखेंगे one upon d minus one का होल स्क्वायर इनटू के साथ में एक्स स्क्वायर, राइट। अब इसको भी हम तोड़ेंगे, कैसे तोड़ेंगे देखते हैं। exponential x और इनटू के साथ में वन अपान, क्योंकि exponential है तो इसको d plus one minus one का होल स्क्वायर इनटू के साथ में एक्स स्क्वायर, राइट। अब इसको हम अगर सॉल्व करना चाहें तो अगले पेज पे देखते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लो फिर आगे बढ़ते हैं। ओके, स्क्रीनशॉट हो गया होगा, आगे बढ़ते हैं इसके आगे। तो इस बात को हम कैसे लिखेंगे, ध्यान देना, ये जो केस है मैं एक बार फिर से लिख रहा हूं, exponential x into one upon d plus one minus one का whole square into x square. ये जो, ये जो केस है, यहां से देखेंगे, ये जो केस है यहां पे ये कैंसिल आउट हो जाएगा माइनस और प्लस, राइट। तो आएगा exponential x into one upon d square into के साथ में एक्स स्क्वायर, या इसको हम काम करेंगे exponential x into one upon d और इसका एक बार इंटीग्रेशन कर देंगे, डी स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर इंटू के साथ में डी एक्स आ जाएगा, ठीक ना। और इसका इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा, exponential x into one upon d और into x cube upon three आ जाएगा। या इसको लिख सकते हैं, देखो ध्यान से, one upon three exponential x और इसका इंटीग्रेशन फिर से कर देते हैं हम एक्स क्यूब डी एक्स, तो ये आ जाएगा यहां से one upon twelve exponential x into x power four. ये तो आ जाएगा particular integral, ठीक ना। अब ध्यान देना, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन और पर्टिकुलर को ऐड कर देते हैं, तो हमारे पास y equal to complementary कितना आया, c one plus c two x और ब्रैकेट के बाहर exponential x plus particular तो यही है one upon twelve exponential x into के साथ में one upon twelve exponential x into के साथ में x to the power four है, है ना। तो यही हमारा क्या हो जाएगा final answer. Pause video, note it down, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आगे क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, ठीक ना।
तो इस तरीके से हम क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, एक क्वेश्चन इसी पर यहाँ से देखते हैं। चलो क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहता है, एक आपके दिमाग में पैटर्न बन जाए, इसलिए हम इस पर मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट करा रहे हैं ताकि आप इस पर जितने भी क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व कर सकते हो। अपान एक्स प्लस टू है, ये क्वेश्चन है, ये क्यों है भाई, अब ध्यान, ध्यान देना। इसके लिए पहला काम हम कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, तो ऑक्सिलरी इक्वेशन ढूंढ लो, क्या आएगा m square plus two m plus one equal to के साथ जीरो, और इसको सॉल्व करोगे तो आएगा यम प्लस वन का whole square equal to zero, है ना। या इसको अगर और सॉल्व करोगे तो m equal to minus one one. अब बोलो रूट सेम है कि डिस्टिंक्ट है, सेम है, तो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन जो बनने वाला है वो बन जाएगा complementary function c one plus c two x और exponential माइनस एक्स, ठीक ना, ये कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन बन जाएगा। C one plus c two x exponential minus, एक कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन बन जाएगा। अब पर्टिकुलर हमको मेन जो है ये पर्टिकुलर से मतलब है, तो पर्टिकुलर के लिए काम करते हैं, नोट कर लो इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। Pause the video, note down, screenshot ले लो। ओके, चलो पर्टिकुलर पे काम करते हैं। पर्टिकुलर integral क्या है, वन अपान, क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन देख लो एक बार। क्वेश्चन था डी स्क्वायर ना plus two D plus one और इनटू के साथ में exponential minus x upon x plus two, ये तो था क्यू। तो ये जो वैल्यू है इसको हम it can be written as one upon D plus one का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते, बिल्कुल लिख सकते हैं, into exponential minus x upon के साथ एक्स प्लस टू। अभी इसको और सॉल्व करते हैं तो क्या आ जाएगा यहाँ से, exponential minus x into one upon, ये लिखेंगे d minus one plus one का whole square, clear, into one upon x plus two. इस बात को हम और सॉल्व करेंगे तो कैंसिल आउट करके डायरेक्ट लिखें exponential minus x into one upon D square और इनटू के साथ one upon x plus two. Bro सही है कि नहीं सही है? अब इसमें सिंपल सी बात है, वन अपान डी स्क्वायर तो double integration, one upon D square मतलब दो बार इसका इंटीग्रेशन करना है, तो लिखेंगे exponential minus x one upon D, first time integration करेंगे तो one upon x plus two d x, और इसको लिखेंगे exponential माइनस एक्स और इसका इंटीग्रेशन वन अपान डी कितना आ जाएगा बोलो, log of x plus two. अभी एक बार इसका और इंटीग्रेशन करने के लिए कह रहा है तो करो इसका इंटीग्रेशन भाई, exponential minus x integration log of x plus two into one लिख सकते हो और डी एक्स। अब क्या करेंगे बोलो, वेरी सिंपल, इसमें हम एक रूल पढ़े हैं, कौन सा रूल? बाई पार्ट अप्लाई कर देंगे। बाई पार्ट मतलब आईलेट वाला formula, inverse, logarithmic, algebraic, trigonometric, exponential, ILATE का फार्मूला पढ़ा है ना, वही अप्लाई कर देंगे। तो इसमें क्या करेंगे, लॉगरिथमिक को क्या मान लेंगे, फर्स्ट फंक्शन, और इसको सेकंड फंक्शन, बाई पार्ट्स का फार्मूला लगाएँगे। तो बाई पार्ट्स का फार्मूला लगाने पे क्या आ जाएगा, exponential माइनस एक्स को बाहर ले लेंगे। और बाई पार्ट्स का फार्मूला आप लोग बचपन से जानते हो, इंटरमीडिएट में पढ़े हो भाई, log x plus two minus x plus time के साथ two log x plus two आ जाएगा। अब इसको प्राइमरी के बच्चों के तरीके से हम एक एक स्टेप नहीं समझाएँगे, बीएससी है, है ना, तो आप समझ सकते हो। बाई पार्ट्स अप्लाई किया तो डायरेक्ट करते हैं तो ये फार्मूला हमारे पास आ जाएगा। तो इसको और थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं, अब क्योंकि स्थान नहीं है इसलिए pause the video, note down, screenshot ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं इसके। ठीक है, स्क्रीनशॉट लो फिर आगे बढ़ते हैं। अब क्या करते हैं, इसमें स्क्रीनशॉट हो गया होगा तो आगे बढ़ते हैं। इसमें क्या करते हैं, ध्यान देंगे। इसमें हम इसके आगे वाले स्टेप में हम क्या लिख सकते हैं, exponential माइनस एक्स, है ना, और टाइम के साथ x log x plus two plus time के साथ इसको लिखेंगे टू लॉग बोलो x plus two, x plus two, है। अब इसमें क्या करेंगे, जो हमारे पास अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो जो x और exponential माइनस एक्स है इसको मल्टीप्लाई करने पर इस टर्म को हम ओमिट कर देंगे, छोड़ देंगे, लिखेंगे ओमिटिंग, ओमिटिंग मतलब छोड़ देंगे। कौन सा टर्म्स छोड़ेंगे बोलो, omitting the term after solving, omitting the term minus x exponential minus x, है ना। और क्यों ऐसा करेंगे, क्योंकि ये टर्म ऑलरेडी देखोगे कि कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन में हमारा इंक्लूड है, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन में इंक्लूड है, ध्यान दो। तो ये टर्म जो है यहाँ पे देखो exponential माइनस एक्स और एक्स, ये टर्म ऑलरेडी हमारा कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन में इंक्लूड है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, इसको ओमिट कर सकते हैं। तो इसको लिखेंगे यहाँ से कि कॉम्प्लीमेंट्री वाला फंक्शन अगर रेफरेंस देना चाहो, क्यों ऐसा कर रहे हैं, तो c two x exponential minus x ये कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन में इंक्लूड है, इसलिए हम ये वाला टर्म ओमिट कर देंगे सॉल्व करने के बाद में। तो जो फार्मूला बनेगा y equal to complementary function plus जो पर्टिकुलर integral बनेगा, ये लिख सकते हैं c one plus c two x और ब्रैकेट के बाहर exponential minus x plus exponential minus x, bracket के अंदर आ जाएगा x log x plus two plus time के साथ टू लॉग ये वैल्यू हो जाएगा, और यहाँ पे आ जाएगा x plus two, two log x plus two, ठीक ना। तो ये केस हमारे पास यहाँ से आ जाएगा।
तो ध्यान देंगे ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। अच्छा, इसमें ये ओमिट नहीं करना चाहो तो मत करो, कोई दिक्कत भी नहीं है, डायरेक्ट लिख सकते हो आफ्टर सॉल्व करने के बाद में। तो यहाँ से यही हमारा फाइनल आंसर होगा सॉल्व करने पे। एक टर्म है, एक पैटर्न है, इसके आधार पे हम ओमिट कर रहे हैं, है ना। तो इस तरीके से pause the video, note down, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे हम बढ़ते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई, अगला क्वेश्चन, और अगले क्वेश्चन में देखते हैं कि इसके आधार पे हम क्या करते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन को देखते हैं, एक क्वेश्चन और देखते हैं ताकि पैटर्न आप लोगों के दिमाग में बन जाए। D square minus three D plus two time के साथ y इक्वल टू के साथ x exponential x। अब तो लगभग लगभग समझ में आ रहा होगा कि कैसे होगा, एक दिमाग में पैटर्न बन चुका होगा, ठीक ना। तो ऑक्सिलरी इक्वेशन अब अगर डायरेक्टली लिखना चाहो तो m square minus three m plus two equal to zero, तो अगर डायरेक्टली भी लिखना चाहो फैक्टराइज करके तो इसका, अ, रूट्स क्या आ जाएगा वन टू, जो कि डिस्टिंक्ट है। तो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन भी डायरेक्टली लिख सकते हो। फार्मूला छह फार्मूला देख लो पहले वाले video, C one exponential x plus C two exponential two है तो ये टू एक्स आ जाएगा। ये तो आ गया कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन। पर्टिकुलर को देखते हैं, पर्टिकुलर कह रहा है one upon D square minus three D plus two into के साथ में ध्यान देना एक्स exponential x, ये वाली वैल्यू लिख देंगे। अब इसको exponential को बाहर कर लेते हैं तो exponential x इंटू जहाँ जहाँ d है वहाँ वहाँ d plus one को रिप्लेस कर देंगे तो आ जाएगा d plus one का होल स्क्वायर, क्योंकि d square है तो d plus one का whole square minus three d plus one, ठीक ना, प्लस टू, ये वैल्यू आ जाएगा, इंटू के साथ में x है तो x को हमने लिख दिया। और थोड़ा सा सॉल्व कर लो इसको, तो exponential x into one upon D square minus d, right, into के साथ में x, इसको सॉल्व करते हैं तो आ जाएगा माइनस exponential x और into one upon d time के साथ ये कॉमन ले लेंगे d यहाँ से, तो आ जाएगा वन माइनस डी, माइनस भी कॉमन ले लेंगे तो d माइनस वन होता है, वन माइनस डी आ जाएगा। और ये हम, अ, बेनिफिट के लिए कर रहे हैं, ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि मेथड नंबर फोर को अप्लाई करना चाह रहे हैं इसमें, है ना। तो इसको सॉल्व करते हैं तो भाई आ जाएगा ये माइनस exponential x, ठीक है, इंटू वन अपान डी, और मेथड नंबर फोर के अकॉर्डिंग हम इसको लिख सकते हैं बाइनोमियल एक्सपेंशन वाला formula one minus D invert into x, ये लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते। अब इसी को अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे अप्लाई करने पे आ जाएगा minus exponential x one upon D तो है ही, ठीक ना, यहाँ पे थोड़ा सा इसको देखो वन अपान डी तो है ही, और इसका एक्सपेंशन क्या आ जाएगा वन माइनस डी का इन्वर्ट का one plus D plus D square plus dot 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 show one और यक्स, और इसको सॉल्व करेंगे तो minus exponential x into one upon D, और ये आ जाएगा, यहाँ पे जो केस आएगा वो केस किसका हो जाएगा, यक्स प्लस वन का केस हो जाएगा, यक्स प्लस वन का केस हो जाएगा। क्यों, क्योंकि इसका डेरिवेटिव अगर डबल टाइम करेंगे तो जीरो आ जाएगा, सिंगल टाइम करेंगे तो यक्स ही बचेगा, है ना। तो इस केस में हमारे पास वन प्लस इसका केस यक्स आ जाएगा, वन अपान डी है, है ना, इंटीग्रेशन ही करना है, तो इसको क्या करते हैं, pause the video, note down, इसका स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि स्थान नहीं है, फिर आगे वाले पेज पे अटेंड करते हैं। ओके, स्क्रीनशॉट हो गया होगा। चलो आगे देखते हैं। इस केस में क्या करेंगे, यहां से माइनस exponential x और इंटीग्रेशन है क्योंकि वन अपान डी था, तो x plus one d x, इसको सॉल्व कर लो, माइनस exponential x और इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा x square upon two plus x. ये केस जो है ये तो particular integral का केस हो गया, किसका केस हो गया, particular integral का। अब कॉम्प्लीमेंट्री और पर्टिकुलर को जोड़ दो तो आ जाएगा general solution c one exponential x plus c two exponential two x, right, minus कितना हो जाएगा exponential x और ब्रैकेट में है ना, तो इसको लिखेंगे x square upon two plus x. ये पी आई हो गया, ये कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, तो दोनों को ऐड कर दिए, यही जनरल सोल्यूशन हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम इस पर बेस्ड क्वेश्चन को करते हैं।